बिसम्रायराम वालेरोहीम अज करद है hemos ability to model him or наши components relationship क्या चीज होती है डेका मॊदलीं सर जो डेटाबेस कali करतें इसको डेता मॉइलिक कहती है इसका पर प्रफस कया होता है इसका प्रफस जी होता है कि आप एक तो आपने जो है उसको safe and secure रखें और उसको hygienic data को रखना so that कि उसके अंदर जो changes हो जाती है data के अंदर एक के अंदर आगर आप change कर रहे हो तो दुसरे के अंदर change अगर वो उसके accordingly है तो दुसरे के अंदर change हो जाना चाहिए यह आपके कुछ relations है जो आपके इसको create के जाते हैं यहां पर आपके अपस multiple tables होते हैं असल में जो data modeling है यह concept है rdbms का rdbms यह से हम पहले बात कर चुके है relational database management system उसका यह part है उसके अंदर इसको जो data modeling जो की जाती है data modeling का motive क्या होता है कि आप जो database के अंदर anomalies है उसको आप reduce करना जाते हैं the major purpose and objective of the data modeling is to reduce the anomalies जो anomalies है उसका reduce करना वो data modeling का motive है तो सबसे पहले आप यहां पर देख लिए definition क्या बात कर रहा है कि process of identifying data objects process of identifying data objects जो objects है उसको identify करना and their relationships between them सबसे पहले data यहां पर आपको बता दूँ कि data objects से मुझाद एक relation data objects से मुझाद को फाइल है data objects जो इसके अंदर फाइल है और फाइल के अच्छल नदर table होता है जिसके अंदर records होते है तो table की फॉर्म में relation पर इसके अंदर table की फॉर्म में data store होता है एक आहाम traditional file system जो इसके अंदर नहीं होता तो एक जो यह आप यूँ कहलें कि data objects है actual में यह relation यह table की बात की जा लिए यह नहीं उन tables को identify करना identification से यह मुझाद है obviously identify करेंगे तुमके relation सी बन पाएंगे आप relation उसका create कर सकते हैं किसी दूसरे table का किसी दूसरे table के साथ जो उस जैसा है जुष को तालग है आप एक चीज का तालग ही नहीं वह हो तो उसका कोई relation नहीं होता तो यह relation जब भी create किया जाएगा तो उसके साथ किसी ऐसी चीज का जो है आप create करेंगे कि जिसका कोई तालग बंढ़ें उसके साथ कभी देखे हैं, हमारे हाँ तो यहां पे शेक्षिंट है, आप पाकिस्तान में तर ऐसा नहीं होता है, वह सब तर इस के इंप्री के तर ऐसा होता हो, लेकिन इसका कोई जोड नहीं है, बिंडी और आलू का, कि बिंडी और आलू पके हो, आलू और गोश्ट का कोई तालू का तो आप बाकी और बहुत सारी सबसी हैं, उसके साथ कोई रिलेशन बन सकता है, टिंडों के साथ गोश्ट का रिलेशन बन सकता है, लेकिन टिंडे आप बिंडी में डाल दें, तो वह बहुत मजीदी सी एक चीज आपके बास बन जाएगी, यानि उसका कोई तालूक और जो उसके साथ, उसे की साथ रिलेशन बनता है, बगैर जो और रिलेशन चिमी मनती है, वह बन जाएं तो वह तूर जाते हैं जतीं, सहां है न, इसे तरीके से डीटा बेस के अंदर आपके पास जो रिलेशन होते हैं, उनके तरे मैं रिलेशनश्ट के रिलेट करना एक्च्शल के अंदर data modeling कहलता है following आप the component of the data modeling entity अब इसके components कौन-कौन से है data modeling जब हम करेंगे तो इसके अंदर कौन-कौन से terms कौन से terminologies आपको जब दिखने होंगे इसके अंदर entity itself attributes, relationships, cardinality and modality there are five components of the data modeling हम one by one को briefly और ये short definitions भी कही बार आचुक है जैसे ये question short question में आ चुका हुआ है उसके बार attribute इसके बार अचुका हुआ है relationship और उसके types पूची गही है बाद रखा और cardinality की definition पूची गही है modality की definition जो है वो पूची गही है information in database एक entity जो है ये कोई भी हर वो कोई भी वो चीज है जिसके बार में आप information जो है database के ओपर रखना चाहरे हो और entity may be a person, place, object, concept about which someone is concerned to store information in the database database it may be any person, may be any anything about which you are concerned to write something in the database ये एक teacher हो सकता है, ये student हो सकता है, ये table हो सकता है जिसके बार में आप information कर रहे हो, ये computer हो सकता है यह कोई आपकी organization हो सकती है, कोई company हो सकती है, उसके बाद employees हो सकते हैं, तो उसके बाद कोई product हो सकता है, कोई concept हो सकता है, inflation हो सकती है, deflation हो सकती है, कोई भी concept इसके दरा से इसके बारे हम आप इनको information है, वो टेबल के अंदर जो आपके store करते हो, तो वो एक entity कहलाती है, so entity is anything about you which you are concerned to write information in the database. Entity is sometimes referred to as a relation or a table in RDBMS. जब हम relational database management system, RDBMS यह रिलेशनल database management system, तो इसके हम बात करते है तो इसके मुराद table or relation, तो यह है entity, उसके बाद अब जो next point है, वो है attribute के बारे. An attribute यह होता है, An attribute is a particular field of relation in which a specific piece of information about the subject is stored. यह यह एक attribute क्या होता है? तो यह एक compile यह प्ने जो जो उसके 5 column है पहला जो लोदी, यह सारी attributes है, इसका attribute भी कहते है, इसके की भी कहा जाता है . relational database के अंदर, attributes are the columns of relation, for example, role number, ये column है, इसलिए किसे student name, student address and student marks, may be the attributes of a student table, ये इस तरह की attributes हो सकते है, each field should have a unique name and unique data type, इसके अंदर जो हार जो सक दिल है, वो एक unique name होना चाहिए और unique data type, उसके अंदर होनी चाहिए, उसके बाद, the next, जो टाम है, वो है, relationships के बारे में, ये बात आप समय लगे हो कि field should have a unique name, उसके नहीं नहीं हो सकते है, और उसके अंदर जो data type होनी चाहिए, उसके अंदर unique values होनी चाहिए, उस type की value होनी चाहिए, अगर आपने number select कर लें तो उसके अंदर आप alphabets enter नहीं कर सकते है, relationships क्या है relationships are the connections, the links, which indicates that how the entities are connected to each other, एक entity के साथ किस तरीके से connected है, कि एक में कौन सा change के रहे तो दुसरे के अंदर change आएगा, इस तरीके से functions होते हैं, इसी तरीके से relations होते है, all the relationships are bidirectional, relationships can be one to one, one to many, many to many, many to one, and recursive relationships, ये इसके अंदर जो हैं, categories होती हैं, relationships की, अगर आप से पूच आप स ये बता सकते हैं कि one to one हो सकता है, one to many हो सकता है, many to many हो सकते है, many to one हो सकता है, recursive relationships हो सकते हैं, अब आते हैं one to one की तरफ, one entity is associated with another entity, for example, one manager is associated with one department, so the relationship of a manager with his department is a one to one relation, एक manager, एक department का एक manager होता, overall, ठीक है, उसके अंदर उसकी hierarchy अलग हो सकती है, यानि एक overall operational manager, assistant manager, ये हो सकते हैं, organization के अंदर, लेकर overall जो head होगा, जो एक department को head कर रहा है, जो report कर रहा है, obviously एक ही होगा, वो सारे उसको report करेंगे, और वो जाकर आगे company को report करेगा, तो इसलिगे हम कह सकते हैं, कि main manager है, जैसे है, आपका एक floor manager होता है, तो floor manager वहाँ का है, उस particular floor का है, व वो आगे भी report कर रहा है, organization को, तो ये one-to-one relation है, one-to-many, एक entity, अगर बहुत सारी entity से relate कर जाए, तो one-to-many है, one entity associated, is associated with many other entities, for example, our company is associated with all its working employees, ये one-to-many है, company एक है, और उसके साथ आने वाली जो, उसका organizational chart है, जिसके बहुत सारी, जो, इसके member, stakeholders आते है, उसके तामा जो relation है वो one-to-many है, और इसके लागा है, बहुत सारी, आप example, जो है, इसके अंदर जो, दे सकते है, और उसके बाद आ जाता है, जी, आपके पास next, और वो है, many-to-many, many entities are associated with many other entities, for example, in company, many employees are associated with multiple projects, बहुत सारे employee, बहुत सारे project, तो ने एक A employee है, वो project A पर भी काम कर रहा है, project B पर कर रहा है, तो मैं लगी, तो multiple projects है, multiple employees है, multiple projects, multiple employee ले रहे हैं, multiple employees, multiple projects के अंदर associate कर रहे हैं, तो इसका मतलगी कौन सा हुआ, यह many-to-many होगा है, और उसके बाद, many-to-one जो होता है, उसके अंदर क्या होता है, जी, many employees are associated with one, अगर एक project के साथ हो, तो वो many-to-one होके, और many-to-m जनी के अंदर के है, multiple projects or multiple employees, उसके बाद, recursive relationships है, यह क्या होते है, when an entity is related to itself in our relation, it is, it would be called a recursive, recursive का मतलब होता है, recurs कर देना, यह उसको recurs का मतलब होता है, यह उसको revert back, अपने साथ ही, अगर उसका कोई association relationship हो, तो वो आपका relation कौन सा कला है, recursive, for example, an employee who is also a manager in an organization, or a university student, who is also a teacher at his university, for example, जैसे अक्सर आप देखते हैं, यह एक student है, एक organization का, यह उसको chance दे जाता है, यह आप जो हो, lectureship के लिए apply कर सकते हैं, और पहले semester के students है, उनको आप lecture deliver कर सकते हैं, तो यह आपका relationship देखा जाए, तो recursive relationship बनेगा, क्योंकि वो ही अपने आपको represent भी कर रहा है, student और teacher भी है, और teacher भी, तो उसके बाद आजाता है, next time, वो है cardinality, cardinality, number of records in a relation is called cardinality of the relation, the cardinality of a relation changes as new record is added, our existing record is deleted, cardinality change हो, cardinality के है, how many records are there in a table that is known as cardinality, कितने हैं, उसके अंदर हो records होते हैं, और cardinality change होती है, जैसे ही उसके, आपके record change होता है, यानि, अगर आप नए record add करेंगे, तो cardinality बढ़ जाएगी, और आपको record delete करेंगे, तो cardinality reduce हो जाएगी, table with 50 record has a cardinality 50 in a relation, cardinality can be 0, 1 or more, cardinality 0 को होगी, जब उसका कोई record नहीं होगा जाएगी, तो, उसके बाद है, modality, modality defines the nature of relationship, such as optional या mandatory, कुछ relations होते हैं, जो optional होते हैं, यानि, यह हो भी सकता है, और यह नहीं भी हो सकता, और कुछ relations mandatory होते हैं, कि यह इसका relationship must है, यह आपक अपक जिसे, आप फिल्टर हैं, बास दपा, उसके साथ एक field mandatory होती है, जैसे कि आ इसके साथ hysteric लगा होते है, इसको आपने छोड़ना नहीं है, यह लाज़नी है आप इसको, जो है वो, जो भी information आपको लिखनी है, वो आपको लिखनी है, आपको लिखनी है, optional is represented by zero, database relation, यह हम ER diagram के अंदर, हम इसको obviously, नीचे वो ही है, लेकर हम नहीं वीडियो के अंदर इस इसकी modality को represent कर रहे होते हैं, लेकर जो zero होगा, वो optional को represent करता है, optional, जहाँ zero आएगा, इसका मतब relationship is optional, may or may not, हो भी सकता है, नहीं है, लेकि जहाँ one है, इसका मतब जो, उसका relationship है, वो must है, modality is also called, optionality or ordinality, so ordinality, optionality and modality, these are the same terms, तो लेहाज़ा, optionality पूछे, ordinality पूछे, modality सकते हैं, यह थी आजकी video, और इस ख़ाले से, उमीद यह की जा सकती हो, लेकिन उमीद यह भी की जा सकती है, कि आप खीव फिल भी जा ना लगी हो, तो कोई बात नहीं, अगर अधर अच्छी लगी है, और अच्छी नहीं लगी है जो उसको आफ़ आतने डिस लाइक, यह दोनों केस में परमेंट्स में जरूर लिखती है जगा कि इस तरीक से इसको इप्रूब भी किया जा सकता है और वीडियो दिखने के लिए आप हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्त लिए